नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक नई महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। दोस्तों, आज की जानकारी बहुत ही ज़बरदस्त है। दोस्तों, आज हम chhota dhatura ke fayede के बारे में बात करेंगे। chhota dhatura बरसात के सीजन में सर्वत्र उग जाते हैं। दोस्तों, इसे खेत खलियान में आप देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें दो से ढाई सेंटीमीटर लंबे अंडाकार और कांटेदार फल लगते हैं। ये सर्वत्र पाए जाते हैं। दोस्तों, chhota dhatura का अंग्रेजी नाम जेंथियम साइबरकम है। इसे साइबेरियन कोकलबर भी कहते हैं और इसे हिंदी में chhota dhatura, chhota gokhru इत्यादि नामों से जाना जाता है। दोस्तों, आज हम chhota dhatura के एक महत्वपूर्ण फायदे के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आपको इस फायदे के बारे में बताने से पहले एक अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह का वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। दोस्तों, आजकल किसी भी उम्र में सफ़ेद बाल या फिर गंजापन की परेशानी आ जाती है। दोस्तों, आजकल गंजेपन की समस्या काफ़ी बढ़ गई है, हर दूसरे आदमी को गंजेपन की समस्या है। तो दोस्तों, इस video में हम लोग गंजेपन की समस्या के को दूर करने के लिए इस प्रयोग को बताएंगे जिससे आपकी गंजेपन की समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों, यदि आप भी उनमें से एक हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। chhota dhatura आपके लिए बहुत बड़ी दवा है जिसका यूज़ करने पर सफ़ेद बालों और झड़ते बालों पर रोक लग सकती है। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले कुछ परीक्षण करना होगा जिससे आपको पता चल जाए कि क्या आपको इस पत्ते से एलर्जी तो नहीं है या फिर कुछ साइड इफ़ेक्ट तो नहीं हो रहा है। तो इसके लिए दोस्तों, आपको इसके कोमल पत्तों को पीसकर सर में छोटे से जगह पर आप लगा कर रखें। तो इससे क्या होगा कि आपका अगर एलर्जी है तो वहाँ पर सूजन होगा या खुजली होने लगेगा या फिर फेस में रैशेस होने लगेगा। तो दोस्तों, इससे आपको पता चल जाएगा कि इससे आपको एलर्जी है, तो इससे आपको यूज़ नहीं करना है। और अगर ये सब कंडीशन नहीं होता है तो दोस्तों, इसके लिए आपको chhota dhatura के पत्तों को पीस लेना है और माथे पर लगाना है। हफ्ते में इस प्रक्रिया को तीन बार करना है। एक महीने के भीतर आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा, जिसके चलते आपके बाल काले होने लगेंगे और बालों का झड़ना भी कम हो जाएगा और नया बाल आने लगेगा। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें। धन्यवाद।